दोस्तो पंजाबी इंडस्ट्री तों कोई ना कोई माड़ी खबर सुननों मिल दिया रही है सरदूल सिकंदर जी दी मौत वाद गायक दिल जान दी सडक हाथ से चुमोत होई तेहों पंजाबी इंडस्ट्री ते एक होर दिगज कलाकार आज एस दुनिया तो रुखसत हो गए पंजाबी फिल्मा दे ते टीवी दे वड़े एक्टर स्तीश कोल आज एस दुनिया नूं हमेशा लई अलविदा कहागे ने हांजी दोस्तो आज दोपैरे स्तीश कोल दी लुद्याना चुमोत हो गई जस बारे उन्ना दी मू बोली पैंड सत्या देवी ने जानकारी दिन दे दस्या कि पिछले कुछ दिना तो उन्ना नूं बुखार हो रहा सी जसकार के उन्ना दी हालत काफी खराब सी खराब हालत दे चाल दे आउन्ना नू बीर बार दे दिन शिरी रामा चैरी टेवल होस्पिटल दाखल करवाया गया जिते स्तीश कोल दे क्रोना पॉजिटिव होन बारे उन्ना नू जानकारी मिली कुरूना दे चाल दे उनना दी हालत दिन बर दिन खराब होंदी चली गई ते अज यानि के 10 सप्रेल दी दुपया नू स्तीश कोल दी 73 साल दी ओमर जो मौत हो गई क्रीव 300 वी वद फिल्माचे काम करचुके स्तीश कोल जी काफी लिम्बे समेतों सहत नाल जुड़ी परिशानिया नाल लड़ रहे सी उन्ह दे फिल्मी करियर दी गल कर гл करीता स्तीश कोल ने साल 1973 जे बॉलिवूड फिल्म प्रेम पर्वतनाल अपने करियर दी शिरुवात कीतीजी ते जे पजबी फिल्मादी गाल करिये ता साल 1945 चे मोरनी फिल्म नाल पैजबी फिल्म इंडास्टरी चोंना ने कदम रखे wyst मोरनी फिल्म नाल अपनी शिरुवात करने मले स्तीश कोल अपनी पहली ही पैजबी फिल्म नाल रातो रात स्टार बढ गए जस्तो बाद उन्हा दी लक्षी ते राणों जन्हा फिल्म भी सुपर हेट रहिया फेर एकसमा एहो जे आया जदो उन्हा तो बिना कोई भी पंजाबी फिल्म नहीं बन दी सी क्यूंगे स्तीरी श्कोल नो जस भी फिल्म चे लिया जानदा ओ सुपर हेट होंदी सी जेस करके उन्ना नो पंजाबी फिल्म एंडास्ट्री दा अमिता बच्चन भी के हाचान लगा पर फिर स्तीश कोल दी जंदगी च एहो जा समा भी आया जेस नाड उन्ना दी हालत दिन पर दिन माडी हुंदी चली गई स्तीश कोल फिल्माच ना बहुत वधिया काम कर रही सी पर उन्ना दी नीजी जंदगी काफी उथल पुथल पर ही रही पतनी दे नाड होए तलाक तो बाद उन्ना दी जंदगी ठीक न रही साथ अफरिका दे डर्बन शेहर चे एक जट फैमली दी कुडी नाड उन्ना दा व्याँ होया ते उन्ना दी पतनी चंदी सी के स्तीश अपने माता पिता ते इंडिया नू छड़ के उन्ना दी नाल डर्बन शेहर आगे रहें पर स्तीश कोल दा कहना सी के जेडे माता पिता ने उन्हानु जनम दिता है ओ उन्हानु की में छट दिन स्तीश कोल अपनी पत्नी नाड जान नो त्यार नहीं सी जेस करके उन्हादी पत्नी ते स्तीश कोल तलाक दे फैंसल ते पहुंचे ते दोन्हाने तलाक ले लिया जेसे में तलाग होया उस समय उन्हा दी पत्नी प्रेगनेंट सी ते बाद चोना दी पत्नी ने दुझा व्या करवा लेया ते पती ते बेटे नड अमरीका जाके बास गई स्तीशकोल दी माडी हलद दुझा करन रहा उन्हा दा एक्टिंग स्कूल उन्हा ने एक एक्टिंग स्कूल खोलया ते जो वी उन्हा कोड जमा पुझी सी उन्हा ने एस एक्टिंग स्कूल ते ला दिती पर कुछ कारना दे करके स्कूल बंद करना पया एस स्कूल नाड उन्हा नू वड़ा काटा पया जिस दा काटा पूरा करदे करदे ओन्यदा कर तक विक गया जैस्तो बाद स्तीश कोल एक टीवी चैनल लई कम करन लगे एस टीवी चैनल चे कम करन दे दुरान ओन्यदा बात्रूम चे पैर फिसलन दे कारण चूला टोट गया सी जो थोड़ी बहुत जमा पुझी बची सी ओवी लग गई एस दोरान ओकरीव टाई साल तक बेस्त्रिते पै रहे जैस्तो बाद सत्या दिवी नाम दी एक ओरत स्तीश कोल नो अपना प्राबना के अपने कर ले गई जैना नाल ओ आज जी वी रह रहे सी इना कुझ होन तो बाद भी स्तीश कोल जी ने हार नहीं मननी सी उन्हाने पंजाबी इंडस्ट्री कोड़ो कई बार कम मंगया ता जो ओ कुझ कम करके अपनी हाल सुदार सकन पर उन्हान दी ए चागी पूरी ना हो सकी तेंसो तो वी वद हिंदी ते पंजाबी फिल्मा करन लई साल दो हज़र ग्यारंच स्तीश कोल जी नो लाइफ टाइम अचीविमेंट अवोर्ड नाल नवाज है गया सी सो दोस्तो कुछ ए हो जी हार रहा स्तीश कोल जी दा सफर पंजाबी मुवी जड़ा दी टीम अरदास कर दी है कि वाहे गुरू स्तीश कोल जी नो अपने चरना चत्था देन ते उन्हादी रून शांती बक्षण दोस्तों मिल दें किसे होर जानकारी नालो दो तक जुड़े रहो चैनल अपडेट से लिए पंजाबी मुवी जड़ा यूटीब चैनल लो सब्सक्राइब करो ते पहला नोटिफिकेशन लें लिए बेल आइकन ते प्रेस करो